हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। geopolitics में हर एक ऑफिशियल विजिट का अपना ही मतलब होता है। अगर हम बात करें जिस तरीके से vladimir Putin 24 सालों के बाद North Korea गए हैं, ये बता रहा है कि किस तरीके से vladimir Putin उन सभी देशों के साथ अपने नज़दीकी को बढ़ा रहे हैं जिनके संबंध यूएसए के साथ अच्छे नहीं हैं। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें बीते कुछ सालों का, तो जिस तरीके से China, Russia, North Korea, Iran, ये सारे देश क्लोज आए हैं, कहीं ना कहीं ये ग्रुप काफी स्ट्रांग है और इस ग्रुप को क्रिएट करने के पीछे एक देश जो सबसे बड़ा रिस्पॉन्सिबल है वो है यूएस। क्योंकि जिस तरीके से यूएस अपने फॉरेन पॉलिसीज या यूं कह ले स्पेसिफिकली अपने सैंक्शंस के पावर को मिसयूज करता है, कहीं ना कहीं वो सारे देश को एक ज़रूरत फील होता है जिनके संबंध यूएसए के साथ अच्छे नहीं हैं। जब वो सारे देश इकट्ठा आ जाते हैं तो यूएस फिर छाती पीट पीट के दुनिया को यही बताता है कि ये सारे देश एक ग्लोबल थ्रेट हैं, लेकिन यूएस ये कभी नहीं बताता है कि जो असल में जो ग्लोबल थ्रेट को पैदा किया जा रहा वो खुद यूएस के द्वारा ही किया जा रहा। वहीं अगर आप जियोपॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से बात करें तो जब भी कोई लीडर दूसरे देश विजिट करता है तो उनको रिसीव करने के लिए कौन आया और कितने हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स आए, ये सारे बातों का काफी इंपॉर्टेंस होता है। और अगर आप इसी स्पेसिफिक पिक्चर की बात करें तो जितना एक्साइटेड आपको vladimir Putin दिख रहे हैं, ये कहीं ना कहीं बता रहा कि Russia के लिए या खास करके vladimir Putin के लिए North Korea का विजिट कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट था। अगर स्पेसिफिकली बात किया जाए vladimir Putin का, तो इनकी फ्लाइट लेट नाइट अराइव करती है North Korea और इनको उस वक्त भी बाकायदा रिसीव करने के लिए Kim Jong Un और इनके हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स आते हैं। तो ये सारे बात सुन के मे भी बहुत ही छोटा सा लगे, लेकिन इसके अपने अलग इंपॉर्टेंस है और वो सारे देश इन सारे मूवमेंट को काफ़ी प्रिसाइज तरीके से मॉनिटर और एनालाइज कर रहे होंगे जिनके संबंध North Korea और Russia के साथ अच्छे नहीं हैं। उसके बाद क्या होता है कि नॉर्मली वॉर के टाइम कोई भी हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स या लीडर्स विजिट करना अवॉइड करते हैं, लेकिन जिस तरीके से अभी Russia और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा और इसी वॉर के दौरान vladimir Putin North Korea जाते हैं और वो भी दो दिनों के ऑफिशियल विजिट पे। और साथ में अगर आप देखें तो इनके साथ कौन-कौन गए, तो इनके साथ Russia के फॉरेन मिनिस्टर सर्गी लैवरोव गए, इनके डिफेंस मिनिस्टर गए, इनके रेलवे के मिनिस्टर गए। तो कहने का मतलब है कि पॉसिबली जिस तरीके से vladimir Putin अपने हाईएस्ट रैंकिंग ऑफिशियल्स को कैरी कर रहे हैं, तो ये बहुत कुछ बता रहा कि आने वाले कुछ सालों में Russia और North Korea के बीच में जो संबंध हैं वो अच्छे होने वाले हैं। और अगर जहां तक बात किया जाए North Korea का, तो North Korea बहुत ही इंटरेस्टेड है Russia के साथ अपने डिफेंस टाइज को और भी बढ़ाने के लिए। अगर आप इस चीज को थोड़ा सा पर्सनल लेवल पे कनेक्ट करना चाहें तो जिस तरीके से भारत में जी ट्वेंटी समिट को ऑर्गेनाइज किया गया था, तो अगर आप उस वक्त दिल्ली में होंगे तो आपको मालूम पड़ता कि पूरा का पूरा दिल्ली को जी ट्वेंटी या इससे संबंधित होर्डिंग से पूरे दिल्ली को सजा दिया गया था। एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही देखने को मिला है जहां पे North Korea हर उस पॉसिबल एरिया को रशियन फ्लैग या vladimir Putin के पिक्चर से सजा दिया है। तो ये सब बताता है कि कितना ज्यादा एक्साइटेड खुद North Korea भी है और साथ में Russia भी है। वहीं पे अगर बात किया जाए यूएस का, तो अगर यूएस किसी देश में अपने मिलिट्री बेस को बनाता है तो उसका नाम देता है स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस या कुछ इस तरीके से वर्ड्स दिए जाते हैं जिससे कि ये लगता है कि यूएस अगर उस देश में अपने मिलिट्री बेस को बना रहा तो उससे यूएस को फायदा नहीं है बल्कि उससे पूरे दुनिया को फायदा है। लेकिन जिस तरीके से वो सारे देश अगर अपने आप को एक्सपेंड करते हैं जिनके संबंध यूएसए के साथ अच्छे नहीं है, तो उनको डायरेक्टली बोल दिया जाता है कि वो देश एक ग्लोबल थ्रेट है। उसके बाद अगर आप बात करें Russia के बारे में, तो Russia के ऊपर ऑलरेडी इतने सारे सैंक्शंस लगाए जा चुके हैं कि अब और नया सैंक्शंस लगाने का कोई स्कोप ही नहीं रह जाता है। इसी बीच जिस तरीके से Russia और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हुआ था, तब इनिशियल डेज में यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर सपोर्ट कर रहे थे और शायद उनको ये उम्मीद था कि यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज के सपोर्ट से यूक्रेन Russia को हरा देगा। लेकिन ठीक इसका विपरीत होता है, जहां पे अगर आप आईएमएफ का स्टेटमेंट देखेंगे तो आईएमएफ ये कहता है कि Russia का जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो यूके, फ्रांस, इटली से भी अधिक रहने वाला है। तो अगर सिंपली कहा जाए तो जितने सारे जो सैंक्शंस लगाए गए हैं Russia के ऊपर, उसका असर 90 से लेकर 95% तक नहीं हुआ है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और उसके बाद इन बीते ढाई सालों में जिस तरीके से Russia अपने आप को एक्सपेंड किया है या उन सभी देशों के साथ अपने संबंध को अच्छा किया है जिनके साथ यूएसए के संबंध अच्छे नहीं है, तो कहीं ना कहीं एक बहुत ही स्ट्रांग ग्रुप क्रिएट होता हुआ दिख रहा, जिसको कि रिपोर्ट किया गया है वॉल स्ट्रीट जर्नल के द्वारा। और अगर बात किया जाए कि आखिर में North Korea इतना एक्साइटेड क्यों है vladimir Putin को अपने देश में होस्ट करने के लिए, तो इसके पीछे का वैसे तो बहुत सारे वजह हैं, लेकिन हम कह सकते हैं कि एक जो सिंगल मोस्ट वजह है वो ये है कि North Korea किसी भी तरीके से अपने डिफेंस इक्विपमेंट को और भी इन्हेंस करना चाहता है, या यूं कह ले कि उसको और भी मॉडर्न बनाना चाहता है, और ये बिना Russia के हेल्प के हो ही नहीं सकता। एक रिपोर्ट आया था अभी कुछ दिनों पहले जहां ये बताया गया था कि Russia का जो एयर डिफेंस सिस्टम है एस फोर हंड्रेड, ये यूएस के डिफेंस सिस्टम से कहीं ज्यादा रिलायबल और कहीं ज्यादा मजबूत है। खुद अगर बात किया जाए तो यूएस के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट या उनके जो हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स हैं उनको भी समझ में नहीं आ रहा कि एग्जैक्टली किस तरीके से Russia अपने फॉरेन पॉलिसी को इतना कम समय में इवॉल्व किया है और उन सभी देशों के साथ अपने संबंध को मजबूत करने में सफल हुआ है जिनके साथ यूएस के संबंध अच्छे नहीं है। वहीं पे अगर बात किया जाए जिस तरीके से यूक्रेन को सपोर्ट किया गया यूएस और भी अलग अलग वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा, तो इस सपोर्ट को यूएस या वेस्टर्न कंट्रीज कुछ इस तरीके से दिखाए हैं जैसे कि Russia एक एग्रेसर है और यूक्रेन को सपोर्ट करना एक ग्लोबल कॉज है। लेकिन वहीं जब Russia को सपोर्ट किया गया ईरान के द्वारा, North Korea के द्वारा या चाइना के द्वारा, तो कहीं ना कहीं इसको इस तरीके से दिखाया जा रहा है जैसे कि ये एक बहुत ही बड़ा गलत काम कर दिया गया है। और उसके बाद जिस तरीके से कॉन्टिन्यूअस सपोर्ट किया गया है चाइना के द्वारा Russia को, ये सपोर्ट अपने आप में काफी मैसिव सपोर्ट है और हम बहुत हद तक ये कह सकते हैं कि अगर चाइना Russia को सपोर्ट नहीं करता तो शायद जिस तरीके से Russia आज यूक्रेन के सामने खड़ा है और ऑलमोस्ट यूक्रेन का 20 से लेकर 25 परसेंट एरिया को वो कैप्चर कर लिया है, शायद नहीं कर पाता। अगर बात किया जाए वेपन्स का या डुअल पर्पज इक्विपमेंट्स का इसका कि इस्तेमाल किया जाता है वॉर में, इन सभी चीज़ों के द्वारा सपोर्ट किया गया है रशिया को चाइना के द्वारा। उसके बाद अगर बात किया जाए ईरान के बारे में तो ईरान भी बढ़ चढ़कर अपने ड्रोन्स को दिया है रशिया को। और बाय द वे जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि ईरान के जो ड्रोन कैपेबिलिटीज है ये सच में काफ़ी आउटस्टैंडिंग है, जिसका कि अगर आप इफेक्टिवनेस और कॉस्ट देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जिस तरीके से ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगाया है उसके बावजूद ईरान इतना इफेक्टिव ड्रोन बनाने में सक्षम हुआ है। ये कहीं ना कहीं उन सभी देशों के लिए एक सिरदर्द है जिनके संबंध ईरान के साथ अच्छे नहीं हैं। उसके बाद अगर बात किया जाए तो देशों के बीच में संबंध तभी अच्छे होते हैं जब बढ़ चढ़कर व्यापार होता है। कुछ इन्हीं सब प्रिंसिपल पर रशिया भी काम कर रहा है, जहां पे वो अपने टेक्नोलॉजी या किसी भी तरीके से व्यापार करना शुरू कर रहा उन सभी देशों के साथ जिनके कुछ खास अच्छे संबंध नहीं है यूएस के साथ या और भी वेस्टर्न कंट्रीज के साथ। और खास करके ग्लोबल साउथ में काफी इच्छुक है रशिया अपने आप को एक्सपेंड करने के लिए। ग्लोबल साउथ क्या है तो इसको अगर आप रफली समझना चाहें तो भारत हो गया या पूरे के पूरे अफ्रीकन कंट्रीज हो गए या साउथ अमेरिकन कंट्रीज हो गए। तो एग्जैक्टली रशिया भी वही कर रहा जो यूएस कर रहा, लेकिन क्योंकि जो मीडिया है वो कहीं ना कहीं डोमिनेटेड बाय वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस है, तो कुछ रशिया का एक्सपेंशन को कुछ इस तरीके से दिखाया जा रहा जैसे कि रशिया बहुत ही गलत काम कर रहा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.